हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है एग्री पावर को ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं Sharad, ICAR PhD scholar Rajasthan agriculture research Durgapura. और आज की जो हमारी क्लास है वो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं जो एंटोमोलॉजी के टॉप 25 क्वेश्चन है उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और जो हमारी क्लास है इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे जो भी प्लांट प्रोटेक्शन के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, प्लांट प्रोटेक्शन जो है हमारे तीन सब्जेक्ट कवर करके चलता है, जिसमें हमारा पहला जो सब्जेक्ट है वो है एंटो, और जो दूसरा हमारा जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं भाई वो है प्लांट पैथोलॉजी, और जो तीसरा और इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है वो है निमेटोलॉजी। अब देखिए तीनों के तीनों सब्जेक्ट हैं वो कौन सा पार्ट कवर करते हैं भाई पेपर के अंदर प्लांट प्रोटेक्शन का जो पार्ट है वो कवर करते हैं। और अब इसमें से लगभग जो है आपके 20 से 22 क्वेश्चन जो है, 20 से 22 या 22 से 23 क्वेश्चन जो है आपके लगभग एग्जाम्स के अंदर हर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो इसी के साथ हमारी क्लास हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि भाई जो हमारा आरपीएससी का डबल ए का जो कोर्स है जिसके अंदर आपको सभी सब्जेक्ट्स की रिकॉर्डेड वीडियोस क्लासेस क्लासेस मिलेंगी, जिसकी जो प्राइस है वो है इकतीस सौ रुपये। ठीक है स्टूडेंट्स, तो जो भी इस इस कोर्स को आप परचेज़ कीजिए जिसके अंदर आपको जितने भी सब्जेक्ट हैं उनके प्रॉपर तरीके से एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिकॉर्डेड वीडियोज़ हैं वो आपको मिलेंगे। और देखिए इसके बाद में जो है अभी न्यू बैच हम स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें आपको आईबीपीएस जो एफओ है उसके मेंस के लिए जो एग्रीकल्चर के जितने भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं उन सभी के भी आपको क्या मिलेंगे इस कोर्स में रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे, जिसमें क्या है आपको एक साल की इसमें वैलिडिटी है और इस कोर्स का जो प्राइस रहेगा वो भी इकतीस सौ रुपये रहेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी के साथ हम क्या करते हैं हमारा जो एंटो का जो पोर्शन है जिसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है Virachola isocrates is the fruit pest of. भाई देखिए इस कोर्स को स्टार्ट करने से पहले या इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि भाई जो आई वायरोकोला आइसोक्रेटस है, वायरोकोला आइसोक्रेटस है ये किसका साइंटिफिक नेम है? सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए भाई ये अनार फ्रूट फ्लाई, अनार बटरफ्लाई जो है उसका साइंटिफिक नेम है। ठीक है, वायरोकोला आइसोक्रेटस भाई किसका पेस्ट है? ये है अनार बटरफ्लाई। ठीक है, इसका जो कॉमन नेम क्या है भाई अनार बटरफ्लाई है। और इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि ये जो अनार बटरफ्लाई है ये कौन से ऑर्डर से बिलोंग करती है, ये है लेपिडोप्टेरा। ठीक है, क्या है कई बार क्या होता है कि एग्जाम के अंदर हमको ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि what is the scientific name of anar butterfly. तो भाई अनार बटरफ्लाई जो है वो क्या है, वायरोकोला आइसोक्रेटस। अब देखिए जैसा कि इसके कॉमन नेम से हमको पता चल पा रहा है कि Virachola isocrates is the fruit pest of, भाई जो इसका कॉमन नेम क्या है वो अनार बटरफ्लाई है। ठीक है, तो इससे हमको जो ऑप्शन में दिया हुआ है भाई क्या क्या दिया हुआ है, मैंगो।
ये मैंगो जो है मैंगो का पेस्ट नहीं है, ठीक है, मैंगो क्या नहीं आएगा इसके अंदर, नहीं जाएगा। इसका जो सही आंसर जाएगा वो जाएगा भाई पोमेग्रेनेट, ठीक है। वायरोकोला आइसोक्रेटस जो है वो किसका इंपॉर्टेंट पेस्ट है, वो है भाई आपके पोमेग्रेनेट का। और वायरो वायरोकोला आइसोक्रेटस का जो कॉमन नेम है वो क्या है भाई, अनार बटरफ्लाई है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है आपके कई बार एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है स्टूडेंट्स। और इसके बाद में देखिए जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा वो देखिए, pink bollworm is a serious pest of. भाई देखो पिंक बॉलवर्म जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पेस्ट है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो पिंक बॉलवर्म है इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, ठीक है। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, पिंक बॉलवर्म जो है वो है पेक्टिनोफोरा। भाई ये आपको क्या है एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, पेक्टिनोफोरा गोसेपिएला, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये जो साइंटिफिक नेम है आपसे डायरेक्ट या तो साइंटिफिक नेम देकर के क्वेश्चन पूछ लिया जाता है या कॉमन नेम देकर के भी आपको क्या पूछ लिया जाता है, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो भाई जो पिंक बॉलवर्म है पेक्टिनोफोरा गोसेपिएला, ये किसका सीरियस पेस्ट है, ये सीरियस पेस्ट है भाई किसका, ये सीरियस पेस्ट है कॉटन का, ठीक है। जो पिंक बॉलवर्म का सबसे ज़्यादा जो अटैक हमको दिखाई देता है कौन सी क्रॉप पे दिखाई देता है, कॉटन पे। और ये आपको बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। और जो भाई कॉटन से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो जो कॉटन जो हमारी मेन क्रॉप है कॉटन उसके अंदर सबसे ज़्यादा आते हैं। और देखो पिंक बॉलवर्म जो है इससे रिलेटेड जो दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है हमको वो ये पूछा जाता है डबल सीड कंडीशन, ठीक है। तो ये हमारा जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है डबल सीड कंडीशन को भी क्या बनाता है ये, इसमें जो लार्वा है, देखो पिंक बॉलवर्म का जो लार्वा है वो कौन सी कंडीशन बनाता है भाई, डबल सीड कंडीशन बनाता है, ठीक है। ये डबल सीड कंडीशन का आपसे क्वेश्चन आता है कि double seed condition is formed by which insect in cotton, कि भाई कॉटन के अंदर जो डबल सीड कंडीशन है वो किस कीट के द्वारा आ, किस कीट के द्वारा प्रोड्यूस की जाती है, तो वो है पिंक बॉलवर्म, ठीक है। अगर हम बात करें पिंक बॉलवर्म की ही, इसकी जो डैमेजिंग स्टेज है, ठीक है भाई, पिंक बॉलवर्म के आपको जो भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी हम साथ साथ में डिस्कस करते हुए चल रहे हैं, ठीक है। तो इसके डैमेजिंग स्टेज जो है स्टूडेंट्स वो क्या रहेगी हमारी, वो रहेगी आपकी लार्वा, ठीक है, वो क्या रहेगी लार्वा। और इसके लार्वा को क्या कहा जाता है भाई, कैटरपिलर कहा जाता है, ठीक है। इसके लार्वा को क्या कहा जाता है, कैटरपिलर कहा जाता है। और ये कैटरपिलर ही क्या करता है, जो बॉल्स होते हैं उनके अंदर क्या करेगा भाई, उनके अंदर हाइबरनेट हो जाएगा और किस तरह की डबल सीड कंडीशन का फॉर्मेशन करता है। तो यही कंडीशन हम क्यों हम क्या कहते हैं इसको, डबल सीड कंडीशन कहते हैं। तो भाई देखो इसके रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको फ्यूचर के अंदर एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि भाई what is the scientific name of पेक्टिनोफोरा, ठीक है भाई, इसका जो पिंक बॉलवर्म का साइंटिफिक नेम क्या है वो पेक्टिनोफोरा गोसेपिएला है। और इसके बाद में इसके ही रिलेटेड दूसरी कंडीशन है कि डबल सीड कंडीशन कौन से इंसेक्ट में आती है, तो वो कौन से इंसेक्ट में आती है भाई, जो पिंक बॉलवर्म है वही कोज करता है किसमें, कॉटन में। जो इसका सही आंसर है भाई वो क्या है, कॉटन आंसर आएगा इसका, ठीक है। आई बात यहाँ तक समझ में। तो भाई जो भी क्वेश्चन है उसके रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी हम साथ साथ में कवर करते हुए चल रहे हैं, जिसको क्या हो, जिसकी वजह से आपके इस पर्टिकुलर पेस्ट के बारे में जो भी कंफ्यूजन रहेगा वो साथ साथ में कवर अप होता जाएगा। इसके साथ हम जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है देखो फेरेमोन। भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है फेरेमोन ट्रैप क्या होता है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि फेरेमोन ट्रैप क्या होता है। देखो फेरेमोन ट्रैप जो होता है इंसेक्ट को किस लिए आ, हम क्या करते हैं इसमें, किसके लिए काम में लेते हैं भाई, तीन तरह से काम में लेते हैं हम इसको। किस मेन जो है हमारा इसमें मैनेजमेंट जो है, मैनेजमेंट के लिए काम में लेते हैं, ठीक है। और किसके लिए काम में लेते हैं, मास ट्रैपिंग के लिए काम में लेते हैं। देखो क्या होता है कि जब भी हम फेरेमोन ट्रैप जब लगाते हैं तो क्या होता है कि जो भी मेल, इसका हम इसमें हम ये देखेंगे कि ये किस तरीके के इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है। फेरेमोन ट्रैप जब हम लगाते हैं तो उसमें कौन से इंसेक्ट कौन से इंसेक्ट जो हैं वो आते हैं, या हम बोले कि किस तरीके के सेक्स को ये अट्रैक्ट करता है। तो भाई सबसे जो इसका इंपॉर्टेंट आंसर है, या हम बात करें किसको, मेल मोथ को, ठीक है। ये किसको अट्रैक्ट करता है भाई, मेल मोथ्स को अट्रैक्ट करता है। और जो फेरेमोन है ये एक्चुअल में क्या है भाई, फेरेमोन को क्या बोलते हैं, ये एक्चुअल में क्या होते हैं, सेक्स हार्मोन्स होते हैं। ये आपको क्या है, इंपॉर्टेंट है, ये आपको क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। जो फेरेमोन होते हैं वो एक्चुअल में क्या होते हैं, सेक्स हार्मोन्स होते हैं। और जो सेक्स हार्मोन्स है ये किस लिए यूज़ में लेते हैं, आर्टिफिशियली हम किस लिए यूज़ में लेंगे, किसको अट्रैक्ट करने के लिए, मेल मोथ को अट्रैक्ट करने के लिए। तो आपको ये जो है ये एग्जाम के अंदर कई बार पूछा जाता है। आ रही बात स्टूडेंट समझ में। देखो इसके अंदर आपको जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसके ऑप्शन देखिए एक बार, यह है फीमेल बग्स। तो भाई कभी भी फेरेमोन जो है फीमेल को अट्रैक्ट करने के लिए काम में नहीं लिया जाएगा, तो ये आपको ये वाला ऑप्शन नहीं जाएगा। और दूसरी बात जो है इसका सेकंड ऑप्शन है आपके पास में कैटरपिलर। भाई कैटरपिलर क्या होता है, ये लार्वल स्टेज होती है और लार्वल स्टेज के अंदर क्या नहीं होता, किसी भी तरह का अट्रैक्शन इसमें नहीं देखा जाता। और तीसरी चीज़ है फीमेल मोथ। भाई फीमेल मोथ का इसमें नहीं आएगा क्योंकि फीमेल मोथ ही क्या करती है, प्रोड्यूस करती है, ठीक है। फीमेल मोथ क्या प्रोड्यूस करेगी, सेक्स हार्मोन, ठीक है। फीमेल ही क्या प्रोड्यूस करेगी, सेक्स फेरोमोन प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है वो है आपका मेल मोथ। इसको जो फेरोमोन ट्रैप है किसको अट्रैक्ट करने के लिए लगाया जाता है, मेल मोथ को अट्रैक्ट करने के लिए लगाया जाता है। इसके बाद में देखो डाईमेथोइट। भाई देखो डाईमेथोइट का क्वेश्चन जो है सबसे फेमस क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जामिनर जो है इसको पूछते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि डाईमेथोइट जो है डाईमेथोइट क्या है भाई? एक तरीके का इंसेक्टिसाइड है और इसका जो कॉमन नेम है, इसका जो कॉमन नेम है वो क्या है? रोगर। ठीक है, मार्केट में किस नाम से मिलता है भाई? ये रोगर के नाम से मिलता है। तो कई बार आपको डाईमेथोइट ना दे करके क्या पूछ सकता है, रोगर भी दे सकता है। ठीक है, तो डाईमेथोइट क्या है? रोगर है। और जो आ, इसके बारे में एक जो दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डाईमेथोइट क्या है? एक तरीके का इंसेक्टिसाइड है। और किस तरीके का इंसेक्टिसाइड है ये? ऑर्गेनोफॉस्फेट। किस तरीके का इंसेक्टिसाइड है भाई? ऑर्गेनोफॉस्फेट तरीके का इंसेक्टिसाइड है। जो इसका ग्रुप जो है वो कौन सा ग्रुप है? ऑर्गेनोफॉस्फेट ग्रुप है। ठीक है, डाईमेथोइट जो क्या है इसका ये क्या है? ट्रेड नेम है। रोगर क्या है भाई? इसका ट्रेड नेम है। सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए। और कई बार एग्जाम में आपसे यही भी पूछा जाता है कि डाईमेथोइट जो क्या है इसका ट्रेड नेम क्या है भाई? रोगर है। और ये कौन से आ, ये क्या है इसका ग्रुप है, कौन से इंसेक्टिसाइडल ग्रुप से बिलोंग करता है ये? तो ये क्या होता है भाई? ऑर्गेनोफॉस्फेट होता है। अब भाई हम बात करें कि इसकी इसके मोड ऑफ एक्शन की, कि डाईमेथोइट जो है एक्चुअल में काम किस तरीके से करता है। तो भाई ये क्या है? एक तरीके का सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड है। ये आपको सबसे ज़्यादा एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि what is the mode of action of dimethoate, या फिर dimethoate is a systemic insecticide. ठीक है, डाईमेथोइट क्या है भाई? एक सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड है जो आपको एग्जाम के अंदर बहुत बार पूछा जाता है। ठीक है, आपको कई बार कई आपको एग्जाम के अंदर यहाँ से क्वेश्चन जो है जरूर देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें जो सबसे मोस्ट फेमस एग्जाम्पल है जो एग्जामिनर कई बार कई तरह के अलग अलग एग्जाम्स में पूछते हैं, वो डाईमेथोइट का या तो डायरेक्ट आपको नाम देंगे या फिर क्या बोलेंगे इसका जो ट्रेड नेम है वो पूछ लिया जाता है कि what is the trade name of dimethoate, तो वो क्या हो जाएगा? रोगर। ठीक है भाई, इसको हम क्या बोल देते हैं? रोगर भी बोल देते हैं। और ये कौन से वाले ग्रुप से बिलोंग करता है? तो ये बिलोंग करता है ऑर्गेनोफॉस्फेट। कई बार आपको हो सकता है कि इसके अंदर क्या पूछ ले, ये ग्रुप भी पूछ लिया जाता है इनका। ठीक है, और ये किस तरीके का इंसेक्टिसाइड है भाई? सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड है। सिस्टेमिक का मतलब क्या होता है कि ये जो जितने भी सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड होते हैं ये प्लांट के अंदर जाते हैं। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात है जितने भी सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड होंगे भाई किसको कंट्रोल करने के लिए काम में लिए जाते हैं? सकिंग इंसेक्ट पेस्ट। ये एक चीज़ आप नोटिस कर लीजिएगा, इसको आप ध्यान में रखो कि सकिंग इंसेक्ट पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए किस तरीके के इंसेक्टिसाइड का काम में लिया जाता है, वो लेते हैं हम सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड का। और हम बात करें सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड में भी किस तरीके के जो मोस्ट फेवरेट जो है या मोस्ट सूटेबल जो इंसेक्टिसाइड है वो कौन है भाई? डाईमेथोइट है। ठीक है, और ये जो क्वेश्चन है आपका आ, जो agriculture supervisor एग्जाम है, ठीक है, agriculture supervisor एग्जाम 2018 में भी ये क्वेश्चन आपसे उस एग्जाम में पूछा गया था। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं देखो ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये कई बार हमसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो भाई हम बात करते हैं एरी सिल्क वर्म। देखो जनरली जो सिल्क वर्म होते हैं वो उनको किस पे रियर किया जाता है भाई? जनरली सिल्क वर्म्स को किस पे रियर किया जाता है? मलबेरी पर रियर किया जाता है। मुख्य रूप से जो जनरली सिल्क वर्म्स को किस पे रियर किया जाता है? मलबेरी पर रियर किया जाता है। लेकिन मलबेरी पर जिसको हम रियर करते हैं वो कौन सा होता है भाई? वो जो होता है वो होता है बॉम्बिक्स मोराई, ठीक है। वो कौन सा होता है? बॉम्बिक्स स्पीशीज होती है या बॉम्बिक्स होता है, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे इस एरी सिल्क वर्म जो है एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये जिस पे किस पे रियर किया जाता है भाई? ये कैस्टर पे रियर किया जाता है, ठीक है। तो आपको फर्स्ट ऑप्शन अगर मलबेरी दे दे और आपसे पूछे कि Eri silk worm is reared on, ठीक है, तो एरी सिल्क वर्म जो है वो किस पर रियर किया जाता है भाई? कैस्टर पर रियर किया जाता है। और मलबेरी पे क्या नहीं किया जाता, उसको रियर नहीं किया जाता। मलबेरी जो है वो उस पर किसको रियर किया जाता है? जो हमारा बॉम्बेक्स जो है, ठीक है, हमारा जो नॉर्मल सिल्क वर्म है, ठीक है, उसको रियर किया जाता है। और देखो ये क्या है, ये तो इंडोर है। इंडोर का क्या मतलब होता है कि इसको रियर करने के लिए, देखो इंडोर सिल्क का क्या मतलब होता है कि जो मलबेरी पर फीड करने वाला जो सिल्क वर्म होता है उसको इंडोर सिल्क वर्म भी कहते हैं। इंडोर सिल्क वर्म का क्या मतलब होता है कि इसको रियरिंग करवाने के लिए एक पर्टिकुलर फ्लेचरी की जरूरत पड़ती है, जबकि ये क्या होता है नेचर के अंदर भी जो कैस्टर के प्लांट हैं उनके ऊपर रियर करवाया जा सकता है। तो एक ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको कई बार एग्जाम में पूछ लेता है कि एरी सिल्क वर्म जो है किस पर फीड करता है भाई, वो कैस्टर के प्लांट के ऊपर फीड करता है। आई बात यहाँ तक समझ में। देन इसके बाद में है, देखो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मैं आप, आपको ये बता देना चाहता हूँ कि मस्टर्ड साफलाई जो है, ठीक है, मस्टर्ड साफलाई जो है जिसका क्या है साइंटिफिक नेम एथेलिया ल्यूगेंस प्रोक्सिमा, ठीक है, एथेलिया ल्यूगेंस प्रोक्सिमा जो है भाई इसको हम क्या कहते हैं मस्टर्ड साफलाई। और इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे मोस्ट जो एग्जाम में पूछी जाने वाली चीज़ है वो एक तो इसका पूछते हैं ऑर्डर। भाई ये कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है? ये बिलोंग करता है हाइमेनोप्टेरा। ये कौन से ऑर्डर में आने वाला है भाई? हाइमेनोप्टेरा है। और हाइमेनोप्टेरा के अंदर सिर्फ और सिर्फ ये एक ही ऐसा इंसेक्ट है जो क्या करता है, ये भाई ये एक ही सिंगल ऐसा इंसेक्ट है जो क्या करता है भाई, जो हमारी क्रॉप्स है उनके ऊपर डैमेज करता है। और इसका सबसे ज़्यादा जो डैमेज देखा जाता है वो किस पर देखा जाता है? मस्टर्ड के ऊपर, ठीक है स्टूडेंट्स, इसका सबसे ज़्यादा डैमेज किस पर देखा जाता है? मस्टर्ड के ऊपर देखा जाता है, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में कि the mustard sawfly Athalia lugens proxima जो है लेज एग नियर, कि इसकी एग लेइंग जो होती है वो कहाँ होती है। ठीक है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम क्वेश्चन है ये। तो देखो इसकी जो एग लेइंग होगी वो कहाँ होती है भाई, लीफ मार्जिन पे होती है। ठीक है, लीफ मार्जिन पर होती है। लीफ के ऊपर क्या करती है मस्टर्ड सॉफ्लाई, उसके जो मार्जिन जो होती है वहाँ पर क्या करती है, एग लेइंग करती है। ठीक है, इसका आपको देखो ऑर्डर जो है वो कौन सा है, हाइमेनोप्टेरा है। और देखो इस इससे रिलेटेड और भी कई क्वेश्चन जो है वो देखो मैं आपको यहीं समझा देता हूँ साथ के साथ में। जो इसका लार्वी जो होता है, ठीक है, इसके लार्वी को साइंटिफिकली क्या माना जाता है, क्या कहा जाता है भाई, ग्रब। इसके लार्वा को क्या कहा जाता है, ग्रब कहा जाता है। क्यों कहा जाता है ग्रब? क्योंकि हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करने वाले जो इंसेक्ट हैं उनकी लार्वल अवस्था क्या कहलाती है, ग्रब कहलाती है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। लेकिन इसके अंदर क्या होते हैं, इसका जो लार्वा होता है उसके अंदर क्या होंगे, एट प्रोलेग्स हो गए, sorry eight pairs of prolegs होते हैं। ठीक है, ये आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। भाई प्रोलेग्स क्या होते हैं, अब देखो प्रोलेग्स क्या होते हैं, प्रोलेग जो होंगे एब्डोमन पर पाए जाने वाले लेग्स जो होंगे, प्रोलेग क्या, प्रोलेग किसको बोलते हैं, एब्डोमन पर पाए जाने वाले लेग। ठीक है भाई, एब्डोमन जो है, एब्डोमन पर पाए जाने वाले जो लेग्स होते हैं उनको क्या कहा जाता है, प्रोलेग्स कहा जाता है। और कितने होते हैं इसके अंदर, एट पेयर्स होते हैं। कितने होते हैं भाई pairs, eight pairs of prolegs होते हैं। यही क्वेश्चन आपसे जो है कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। मस्टर्ड सॉफ्लाई से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं या जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो हम यहाँ पे साथ साथ में डिस्कस करते हुए चल रहे हैं, ताकि आपके इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के साथ में जो भी इससे रिलेटेड और जो दूसरे कॉमन क्वेश्चंस हैं वो भी साथ साथ में क्या होते रहें, क्लियर होते रहें। तो भाई पहली चीज़ क्या है, ऑर्डर जो है इसका हाइमेनोप्टेरा है। दूसरी चीज़ क्या है, जो लार्वा है वो क्या कहलाता है, साइंटिफिकली ग्रब है। लेकिन आपको एग्जाम्पल में या फिर कई बार क्या होता है, इसको कैटरपिलर भी लिखा होता है। कैटरपिलर इसलिए लिखा जाता है इसको क्योंकि यहाँ पर क्या होते हैं, आ, ये कैटरपिलर की तरह दिखाई देता है। लेकिन इसमें जो दूसरा क्वेश्चन जो है वो क्या पूछा जाता है आपसे, how many pairs of prolegs are found in mustard sawfly larvae. भाई जो मस्टर्ड सॉफ्लाई का जो लार्वी है इसमें किस तरीके के कितने प्रोलेग होते हैं, तो आठ पेयर होते हैं भाई। ये सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। आगे चलते हैं, देखो इसके बाद में है बीटी कैबेज। भाई जो बीटी कैबेज है वो किसके लिए डेवलप की गई है, देखो भाई जो कैबेज है इनमें से कौन सा ऐसा पेस्ट है जो कैबेज पर अटैक करता है जिसका सीवियर इन्फेस्टेशन हमको उस पर दिखाई देता है कैबेज पर, तो वो है भाई डायमंड बैक मॉथ। ठीक है, डायमंड बैक मॉथ है। और डायमंड बैक मॉथ जो है इसके बारे में मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि बीटी के अगेंस्ट क्या देखा गया है, इसमें रेजिस्टेंस देखा गया है। ठीक है, इसमें क्या देखा गया है, कई बार आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि <clears throat> जो डायमंड बैक मॉथ है वो क्या है, इसके अंदर रेजिस्टेंस देखा गया है, किसके लिए, रेजिस्टेंस अगेंस्ट बीटी। ये है आपके एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप ध्यान में रखो। तो देखो बीटी के अगेंस्ट क्या देखा गया, इसमें रेजिस्टेंस देखा गया है, लेकिन जो बीटी कैबेज है वो किसके लिए डेवलप की गई है, वो डेवलप की गई है भाई डायमंड बैक मॉथ के लिए डेवलप की गई है। ठीक है, और डायमंड बैक मॉथ का जो नाम है वो क्या है, प्लूटेला जाइलोस्टेला। ठीक है, वो क्या है, प्लूटेला जाइलोस्टेला क्या है, इसका साइंटिफिक नेम है। आपसे कई बार क्या पूछा जाता है, what is the scientific name of diamond back moth, तो डायमंड बैक मॉथ का क्या नाम है भाई, प्लूटेला जाइलोस्टेला है। और कई बार आपसे ये भी पूछा जाता है कि the maximum kind of resistance against BT is developed and which insect, की भाई बीटी के अगेंस्ट जो रेजिस्टेंस है निम्न में से किस कीट के अंदर देखा जाता है, तो वो क्या है, डायमंड बैक मॉथ में ही इसका क्या देखा जाता है, सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस देखा जाता है। तो आपके जो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखिए। ठीक है, <coughs> बीटी कैबेज जो है वो डेवलप तो किसके लिए किया गया है भाई, डायमंड बैक मॉथ के लिए किया गया है, लेकिन साथ में ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इस डायमंड बैक मॉथ में बीटी के अगेंस्ट क्या हो चुका है, अब रेजिस्टेंस डेवलप हो चुका है। आई बात यहाँ तक समझ में। इसके बाद देखो जो नेक्स्ट है हमारा, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, डेस्ट्रक्टिव इंसेक्ट पेस्ट एक्ट जो डीपा है वो कब पूछा, आ, कब क्या हुआ था, पास हुआ था, तो भाई देखो वो हुआ था 1914 के अंदर। ठीक है, ये कई बार आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाता है और हाल ही के अंदर, ठीक है, हाल ही में जो आरपीएससी का एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर का जो एग्जाम था एंटोमोलॉजी के लिए, ठीक है, हाल ही में ये प्रश्न जो है आरपीएससी का जो एआरओ का एग्जामिनेशन था उसमें पूछा गया था कि भाई डेस्ट्रक्टिव इंसेक्ट पेस्ट एक्ट जो है वो कब पास हुआ था, तो पास हुआ था आपके 1914 के अंदर हुआ था। ठीक है, यहाँ से आपको ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो भाई जुवेनाइल हार्मोन जो है जेएच जिसको बोलते हैं इज ए टेरेपिन। सबसे पहले तो ये होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि जितने भी जुवेनाइल हार्मोन होते हैं वो क्या होते हैं, टेरेपिन्स होते हैं। और किसके द्वारा सीक्रेट होते हैं ये, भाई देखो ये सीक्रेट जो होंगे कार्पोरा अलाटा से होते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, ये कहाँ से सीक्रेट होते हैं, कार्पोरा अलाटा से होते हैं। और इसके बाद में देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन जो है वो है टर्म थर्ड जनरेशन। ठीक है, थर्ड जनरेशन देखो, थर्ड जनरेशन पेस्टिसाइड जो है वो किन को कहा गया है, ये आपके कई बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे कि हमारे जो राजस्थान प्री पीजी का एग्जामिनेशन होता है वहाँ से भी इसमें कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, साथ में जो बीएचयू के एग्जामिनेशन है वहाँ से भी पूछा जाता है। और जो दूसरे हमारे एग्जामिनेशन की हम बात करें जैसे कि डबल ए ओ और एग्रीकल्चर ऑफिसर का जो एग्जाम है जो राजस्थान आरपीएससी कंडक्ट करवाता है वहाँ से भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो भाई जो थर्ड जनरेशन पेस्टिसाइड हैं उसमें कौन से हार्मोन आते हैं, उसमें आते हैं आपके जुवेनाइल हार्मोन्स। ठीक है, उसमें कौन से हार्मोन आते हैं भाई, जुवेनाइल हार्मोन हार्मोन्स आते हैं। ठीक है, इसके बाद में देखें नेक्स्ट हमारा NCIPM is located. भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। NCIPM, देखो NCIPM क्या है, national centre integrated pest management. ठीक है, NCIPM की फुल फॉर्म क्या होती है, national centre of integrated pest management जो है इसके क्या है फुल फॉर्म है। और ये कहाँ पर स्थित है भाई, ये है आपके न्यू दिल्ली में। ठीक है, ये कहाँ पर स्थित है NCIPM, ये है आपके न्यू दिल्ली में स्थित है। न्यू दिल्ली में क्या है ये एस्टेब्लिश्ड है। इसकी फुल फॉर्म भी आपसे कई बार पूछ ली जाती है, national centre of integrated pest management क्या है इसकी फुल फॉर्म है। ठीक है, तो आप इसको क्या रखिएगा, ध्यान में रखिएगा, एग्जाम के अंदर यहाँ से कई बार आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसके बाद देखिए, देखो the all India research project on biological control of crop pest and weeds was initiated in. देखिए जो क्वेश्चन है ये पूछ रहा है कि जो ऑल इंडिया लेवल पे जो रिसर्च प्रोजेक्ट था बायोलॉजिकल कंट्रोल के लिए वो सबसे पहले आ, किन के लिए या सबसे पहले कब इसको लागू किया गया था, तो भाई इसका जो आंसर होगा वो होगा आपके 1977। ठीक है, आपको कई बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, और खास करके जो क्वेश्चन है आपके जो राजस्थान प्री पीजी के जो एग्जामिनेशन है, ठीक है, या जो हम स्टेट वाइज हम बात करें जो पीजी के जो एग्जाम लगते हैं उनके अंदर इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं, जहां से हम बात करें कि किसी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट की एस्टेब्लिशमेंट पूछी जाती है, जैसे NCIPM है, उस तरीके के जो प्रश्न होते हैं प्री पीजी से रिलेटेड जो एग्जामिनेशन होते हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, हमारी जो आज की क्लास है इसका जो मेन मकसद जो है कंडक्ट करवाने का वो है कि एंटोमोलॉजी से रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स हैं उन एग्ज़ाम या हम बोले कि जितने भी एग्रीकल्चरल एग्ज़ाम हैं उनके अंदर जो भी एंटोमोलॉजी से रिलेटेड पार्ट है वो सारा आपका क्या हो जाए, एक जगह पर कवर हो जाए। जितने भी मोस्ट प्रोबेबली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम उनको क्या करते हुए चल रहे हैं, यहाँ पर कवर करते हुए चल रहे हैं। देखिए इसके साथ साथ हम क्या करेंगे, टॉपिक वाइज भी हम यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है उनको डिस्कस करेंगे हमारे नेक्स्ट सेशन के अंदर। इसके साथ देखो देखो इसके बारे में वापस हमारे पास नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या है, when NCIPM was established. देखो NCIPM का स्थापना कब हुई थी, इससे इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ। ये क्वेश्चन भी हाल ही में RPSC ARO एंटो के अंदर पूछा गया था। भाई अब भी जस्ट लेटेस्ट ही लगे हैं ये दोनों के दोनों एग्जाम। एक तो एग्जाम हुआ आपका RPSC ARO का, और जो दूसरा एग्जाम हुआ है वो है RPSC डबल ARO। भाई ARO क्या होता है, agriculture research officer, agriculture assistant research officer. उन दोनों ही एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन जो था वो पूछा गया था। तो अब आप देख सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन है वो किसी भी लेवल पर आपको किसी भी एग्जाम के अंदर किसी भी तरीके से क्वेश्चन क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि भाई NCIPM के आपको क्या पूछ पूछ सकते हैं, उसकी लोकेशन पूछ सकते हैं, NCIPM के आपको फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, NCIPM का क्या पूछा जा सकता है, आपको एस्टेब्लिशमेंट ईयर पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था भाई वो हुआ था 1988 में हुआ था। कब हुआ था? 1988 में हुआ था। और ये क्या है आपको एग्जाम में पूछा गया, हाल ही में जो क्वेश्चन है वो पूछा गया है। ठीक है स्टूडेंट्स, इसके बाद देखिए जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो which of the following entomopathogenic fungus is effective on root grub. भाई देखो इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको सबसे पहले तो बताना चाहूंगा कि जो एंटोमोपैथोजेनिक फंगस है, देखो इसके अंदर दो टर्म हमारे पास में आ रही हैं, एंटोमो देन फर्स्ट, और जो दूसरी टर्म है वो पैथोजेनिक। देखो इसका क्या मतलब होता है कि ऐसा कोई माइक्रोबियल लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ऐसा कोई माइक्रोबियल लिविंग ऑर्गेनिज्म जो क्या करे इंसेक्ट्स के अंदर किसी तरह की पैथोजन, भाई पैथोजन क्या है, उसमें किसी तरह की डिजीज को डेवलप करे। ठीक है, तो भाई ऐसा कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, जो क्या करता हो रूट ग्रब्स में। देखो पहली चीज तो ये पता होनी चाहिए कि जितने भी एंटोमोपैथोजेनिक लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं ये सब के सब किस लिए यूज में लिए जाते हैं, जितने भी एंटोमोपैथोजेनिक लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो सब के सब किस में यूज में लिए जाते हैं, बायोलॉजिकल कंट्रोल में। ठीक है, ये जो है ये किसका पार्ट है भाई, बायोलॉजिकल कंट्रोल का पार्ट है। पहली बात तो आपको ये मालूम होना चाहिए। ठीक है, जितने भी हम एंटोमोपैथोजेनिक लिविंग ऑर्गेनिज्म, भाई एंटोमोपैथोजेनिक लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या हो सकते हैं, फंगस हो सकते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया हो सकते हैं, ठीक है, और क्या हो सकते हैं, वायरस हो सकते हैं, इसके अलावा प्रोटोजोआ भी होते हैं, इसके अलावा निमेटोड भी होते हैं, तो देखो ये सारे के सारे चीज़ें क्या हैं, इनकी हेल्प से हम अगर किसी इंसेक्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल करते हैं तो ये किसके अंडर में आता है, बायोलॉजिकल कंट्रोल के ही अंडर में आता है। और इन सभी माइक्रोबियल लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्या कहा जाता है, एंटोमोपैथोजेंस कहा जाता है। और इन एंटोमोपैथोजन में भी हम बात करें किसकी, फंगस की, तो देखो ऐसी कौन सी फंगस है जो किसको कंट्रोल करती है, रूट ग्रब्स को। भाई सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रूट ग्रब कौन सा है। भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट रूट ग्रब जो यहाँ पर बात हो रही है वो है आपके पास में वाइट ग्रब। कौन सा है भाई, वाइट ग्रब बीटल। ठीक है, वाइट ग्रब जो है इसको क्या बोलते हैं हम, होलोट्रेकिया कॉन्सेंगुइना। होलोट्रेकिया कॉन्सेंगुइना जो है, ठीक है, होलोट्रेकिया कॉन्सेंगुइना वो क्या है, रूट ग्रब है। आप सभी को पता है जो वाइट ग्रब बीटल जो होता है, ये वाइट ग्रब जो होता है वो क्या करता है, जो रूट्स होंगी रूट्स के ऊपर फीड करता है। और ये क्या है, एक तरीके का जो रूट ग्रब होते हैं भाई कैसे होते हैं, पॉलीफेगस इंसेक्ट होते हैं। ठीक है, तो देखो हम यहाँ से कितनी सारी चीज़ें एक साथ क्लियर करते हुए चल रहे हैं। सबसे पहले तो हमने बताया कि एंटोमोपैथोजन क्या होते हैं, ये किस में यूज़ में ले आते हैं भाई, बायोलॉजिकल कंट्रोल में इनको यूज़ में लेते हैं। और ये सारे के सारे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है ये सारे के सारे कैसे एंटोमोपैथोजन है। दूसरी चीज़ आपको क्या पता चल रही है यहाँ से, रूट ग्रब जो है, किस रूट ग्रब की बात कर रहे हैं हम, वाइट ग्रब की बात कर रहे हैं। वाइट ग्रब का साइंटिफिक नेम क्या होता है, होलोट्रेकिया कॉन्सेंगुइना होता है। और ये क्या है, एक तरीके का पॉलीफेगस इंसेक्ट है। ये क्या है, एक तरीके का पॉलीफेगस इंसेक्ट है। और इस पॉलीफेगस इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए जो बेस्ट इफेक्टिव फंजाई जो होती है, या हम बात करें इसको कंट्रोल करने के लिए जो एंटोमोपैथोजेनिक फंगस जो होगी तो वो कौन सी होगी भाई, आपके पास है मेटारिजियम एनिसोपोली। ठीक है, ये कौन सी होगी, मेटारिजियम एनिसोपोली होगी। इसमें क्या है देखो आप ये देखेंगे कि मेटारिजियम एनिसोपोली को किस लिए यूज में लेते हैं भाई, इसको यूज में लेते हैं वाइट ग्रब को कंट्रोल करने के लिए। वाइट ग्रब का जो क्या होता है, ये ग्रब जो है, ग्रब क्या है भाई, लार्वल स्टेज है। इसको हम कंट्रोल करने के लिए मेटारिजियम एनिसोपोली का यूज करते हैं। तो यहाँ तक आपके क्वेश्चन जरूर समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो भी हम यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, जो आपके एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट है पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद में जो है हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है Aclar is the trade name of which biologically originated biopesticide. भाई देखो एक्लार जो है ये ऐसा कौन सा इसमें बायोलॉजिकल एजेंट रेस्पॉन्सिबल है जो क्या करता है, इसको प्रोड्यूस करता है, या एक्लार किससे ओरिजिनेटेड हुआ है। तो भाई सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, एक्लार जो है ठीक है, एक्लार जो है ये किसका ट्रेड नेम है, ये है वायरस का। ठीक है, तो वायरस जो है, वायरस का ही क्या नाम है, जो ट्रेड नेम है वो क्या है, एक्लार है। तो ये बायोपेस्टिसाइड किसके हेल्प से बना हुआ है, वायरस की हेल्प से बना हुआ है। ठीक है, किससे ओरिजिनेटेड हुआ है ये एक्लार, ये हुआ है भाई वायरस की हेल्प से ओरिजिनेटेड हुआ है। और इसका जो यूज़ है ये किसके लिए किया जाता है, लेपिडोप्टेरियन, लेपिडोप्टेरियन इंसेक्ट्स के लिए किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको दो चीज़ क्लियर हुई। पहली चीज़ तो एक्लार क्या है भाई, Aclar is a trade name of virus, तो किससे ओरिजिनेटेड हुआ है ये, वायरस से ही ओरिजिनेटेड हुआ है। दूसरी चीज़ ये है कि एक्लार को हम काम में किस लिए लेते हैं, तो वो हम काम में लेते हैं भाई लेपिडोप्टेरियन इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने के लिए हम इसे काम में लेते हैं। आई बात समझ में। देन इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है वो है Epiricaena melanoleuca is a parasitoid of. भाई देखो, सबसे पहले तो मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता हूँ, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट से पूछा जाता है। ठीक है, ये जो पैरासिटॉइड, प्रीडेटर और पैरासाइट वाले जितने भी क्वेश्चन हैं ये आपको किसमें पूछे जाते हैं, जनरली बायोलॉजिकल कंट्रोल से रिलेटेड जो टॉपिक है हमारे वहाँ से आए जाने वाला क्वेश्चन है ये। और सबसे इस क्वेश्चन की सबसे खास बात मैं आपको ये बताऊं, जो एपेरिकेनिया मेलेनोलुका है सिर्फ और सिर्फ ऐसा पैरासिटॉइड है जो किससे बिलोंग करता है, ऑर्डर लेपिडोप्टेरा से। भाई पैरासिटॉइड जो हैं 99.99% जो पैरासिटॉइड होते हैं वो जनरली कौन से ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करते हैं, कुछ डिप्टेरा से भी बिलोंग करते हैं, लेकिन मात्र एक ऐसा पैरासिटॉइड है कौन सा, एपेरिकोनिया मेलानोलुका, जो किससे बिलोंग करता है भाई, ये बिलोंग करता है आपके लेपिडोप्टेरा से। ठीक है, तो आपको कई बार ये इस तरह का क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि विच वन इंसेक्ट या which parasitoid is belongs to order Lepidoptera. ये लेपिडोप्टेरा से बिलोंग करने वाला एकमात्र सिंगल पैरासिटॉइड है जो किसके ऊपर पैरासिटॉइड है भाई ये। और मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, पैरासिटॉइड क्या होते हैं। पैरासिटॉइड भी भाई एक तरीके का इंसेक्ट ही होता है जो किसी दूसरे इंसेक्ट को क्या करता है, उसको इफेक्ट करता है या किसी दूसरे इंसेक्ट पे क्या करता है, सर्वाइव करता है। और देखो इसका जो आंसर है आपका है पायरिला परपेसुला। भाई देखो पायरिला परपेसुला एक्चुअल में होता क्या है, पायरिला परपेसुला क्या होता है भाई, ये है आपके शुगर केन लीफ हॉपर। ठीक है, इसका जो कॉमन नेम है वो क्या है, शुगर केन लीफ हॉपर है। तो भाई शुगर केन लीफ हॉपर को हम कंट्रोल करने के लिए किसका काम में लेते हैं, कौन सा बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट काम में लेते हैं, वो है आपके पास में एपेरिकेनिया मेलेनोलुका। ठीक है, इसके बाद देखो जो लिफेफिस एरिसिमी है भाई, लिफाफिस एरिसिमी है, इसका कॉमन नेम क्या है, ये है मस्टर्ड एफिड। ठीक है, ये क्या है, मस्टर्ड एफिड है, उसका साइंटिफिक नेम है। ठीक है, और इसके बाद में जो है हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा, ये क्या है आपके अमेरिकन बॉलवर्म।
ठीक है, अमेरिकन बॉलवर्म है और इसी को क्या बोलते हैं भाई, पॉड बोरर, और इसी को ही क्या बोलते हैं, फ्रूट बोरर। तो देखिए यहाँ से हमको कई सारी चीज़ें एक साथ पता चल रही हैं कि जो हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा होते हैं उसके क्या क्या नाम हो सकते हैं। आर अमेरिकन बॉलवर्म भी इसको कहा जाता है, पॉड बोरर भी इसको कहा जाता है, फ्रूट बोरर भी इसको कहा जाता है, ठीक है, और बॉलवर्म भी इसको कहा जाता है। तो देखो कई सारी चीज़ें यहाँ से हमको पता चल रही हैं। एक तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पैरासिटोइड है जो सिंगल इंसेक्ट जो है लेपिडोप्टेरा से बिलोंग करता है। दूसरी चीज़ ये है इसका किसके लिए यूज़ में लेते हैं, किसको कंट्रोल करने के लिए यूज़ में लेते हैं भाई, शुगर कैन लीफ हॉपर को इसको कंट्रोल करने के लिए काम में लेते हैं। इसके बाद देखो जो लिफिफिस सेरेसिमी ये आपके क्या है, मस्टर्ड एफिड है। देन हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा है वो आपके पास में अमेरिकन बॉलवर्म है। ये क्या है, इसके कॉमन नेम है। देन इसके बाद में हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखिए, which of the following bio agents is the most effective against Helicoverpa armigera. भाई ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम, एग्जाम के अंदर पूछे जाने वाला प्रश्न है कि हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा को कंट्रोल करने के लिए सबसे most effective biological control agent कौन सा है। तो भाई देखिए हम बात करते हैं, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एनपीवी। ठीक है, एनपीवी होगा। स्टूडेंट्स किसी टेक्निकल मिस्टेक की वजह से हमारे जो सोलह नंबर के बाद में कंटिन्यू नहीं हो पाई थी, जिसको हम अभी क्या कर रहे हैं दोबारा कंटिन्यू कर रहे हैं। तो देखिए जो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following bio agent, भाई इसमें देखो क्या आपसे दो चीज़ पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा बायोलॉजिकल एजेंट है जिसका इफेक्टिवली यूज़ किया जाता है किसके अगेंस्ट, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के लिए। भाई सबसे पहले तो मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता हूँ, जो हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा है वो क्या है। भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको यहाँ से हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा से बहुत ज़्यादा कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहली बात तो है हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा क्या है, एक तरीके का पॉलीफेगस इंसेक्ट है। ठीक है, सबसे पहली बात तो क्या है, एक तरीके का पॉलीफेगस इंसेक्ट है। और दूसरी चीज़ जो है ये कौन से ऑर्डर, इसकी जो फैमिली है वो क्या है भाई, नोक्टूडी है। और ये कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है, लेपिडोप्टेरा से। ठीक है, ये दो चीज़ आपके हो गई। और सबसे इंपॉर्टेंट थर्ड जो चीज़ है इसके अलग अलग नेम्स, भाई ये कई तरह के अलग अलग नामों से जाना जाता है, जिसमें से सबसे पहला जो नाम है वो है अमेरिकन बॉलवर्म। ठीक है, ये क्या है, एक अमेरिकन बॉलवर्म के नाम से भी जाना जाता है। इसको पॉड बोरर भी कहा जाता है। ठीक है, इसको फ्रूट बोरर भी कहा जाता है। ठीक है, तो देखो ये सारे क्या हैं, इसके कुछ इंपॉर्टेंट नाम हैं जो आपको कई बार अलग अलग क्वेश्चन में अलग अलग नाम दे करके इस पर्टिकुलर इंसेक्ट का नाम पूछा जाता है, ऑर्डर पूछा जाता है। अब इसको हम कंट्रोल किस तरीके से करते हैं, सबसे जो बेस्ट इफेक्टिव मेथड है इसको कंट्रोल करने का वो कौन सा है। तो भाई एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको अगर हम देखें तो वो मोस्ट इफेक्टिव बायोलॉजिकल एजेंट जो है इसके लिए वो कौन सा समझा जाता है भाई, एनपीवी। एनपीवी में आपको बता दूं क्या है, इसकी जो फुल फॉर्म है वो है आपके पास में न्यूक्लियो।
पॉलीहेड्रल वायरस। ये क्या है, एक तरीके का भाई वायरस है। ये क्या है, एक तरीके का वायरस है। आपसे ये ये चीज़ पूछी जाती है कि एनपीवी क्या होता है, न्यूक्लियो पॉलीहेड्रल वायरस होता है, ठीक है। और दूसरी इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ पूछी जाती है आपको डोज। भाई डायरेक्ट एग्जाम के अंदर क्या होता है, क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि how much quantity of NPV is used against to control Helicoverpa armigera, कि हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा को कंट्रोल करने के लिए एनपीवी की कितनी क्वांटिटी की जरूरत लगती है। तो वो आपको जो होता है भाई इसका आंसर आपके पास जाएगा ढाई सौ लार्वी इक्विवेलेंट पर हेक्टेयर। कई बार क्या होता है ढाई सौ से पाँच सौ भी लिखा होता है, बट एग्जाम के अंदर ऑप्शन के अंदर जहां ढाई सौ लिखा है आप उसको टिक कीजिएगा। ये क्या है, इसका मोस्ट सूटेबल आंसर है जो एग्जाम में क्या है इससे रिलेटेड आपको पूछा जाता है। हर एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन होते हैं कभी भी ऑल ऑफ these direct बिना देखे नहीं टिक करना है, पहले उसका आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह का जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है एनपीवी के लिए हेलिकोवर्पा में आपसे पूछा जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा वो है देखो मेटारिजियम। भाई मेटारिजियम क्या है, मेटारिजियम जो है एक तरीके का एंटोमोपैथोजेनिक फंगस है, ठीक है। मेटारिजियम क्या है, एक तरीके की एंटोमोपैथोजेनिक फंगस है, ठीक है। ये हम पहले डिस्कस कर चुके थे कि जितने भी आ, ऐसे पैथोजन या ऐसे माइक्रोबियल एजेंट जो इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए काम में लिए जाते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, एंटोमोपैथोजेंस, ठीक है। तो इसी तरह से फंगस का अगर हम यूज में लेते हैं, मेटारिजियम क्या है, एक तरीके का फंगस है जो किसको कंट्रोल करने के लिए काम में ली जाती है भाई, रूट ग्रब्स जो होते हैं या हम बात करें वाइट ग्रब को कंट्रोल करने के लिए काम में ली जाती है। देन इसके बाद में है हमारा नेक्स्ट है द मेन बीटी टॉक्सिन। देखो बीटी टॉक्सिन जो है हमको सभी को पता है बीटी क्या है भाई, बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट है। देन उसके बाद में बीटी क्या है, एक बैक्टीरिया से निकलने वाला क्या है, टॉक्सिन है। और ये किस तरीके का टॉक्सिन है, ये है डेल्टा एंडोटॉक्सिन है भाई। किस तरीके का टॉक्सिन है, डेल्टा एंडोटॉक्सिन है। देन इसके बाद में हमने ये डिस्कस किया था कि which of the following is a bio agent, ठीक है। देखो पार्थेनियम हिस्ट्रोफोरस जो है ये क्या है, वीड है। किस तरीके का वीड है भाई, कांग्रेस कांग्रेस वीड है, या हम इसको क्या बोल देते हैं, गाजर घास भी बोल देते हैं या कांग्रेस घास भी इसको बोल देते हैं, ठीक है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए जो बेस्ट सबसे इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट जो है वो कहाँ से, वो कौन है भाई, वो है आपके पास में जाइगोग्रामा बाइकोलराटा, ठीक है। जाइगोग्रामा बाइकोलराटा जो है ये कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है भाई, कोलियोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है। ये आपको कई बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है।
देन इसके बाद में देखो जो वर्ल्ड के अंदर सबसे जो माइक्रोबियल पेस्टिसाइड है इनका टोटल मार्केट कितना है। तो मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि माइक्रोबियल पेस्टिसाइड जो होते हैं इनका सबसे ज़्यादा मतलब सबसे कम यूज़ किया जाता है, और इन जो ऑर्गेनोफॉस्फेट है या जो दूसरे इंसेक्टिसाइड है जो कैसे होते हैं, केमिकल इन नेचर में होते हैं, या फिर हम बोले जिनको सिंथेटिक इंसेक्टिसाइड्स हैं उनका सबसे ज़्यादा यूज़ में किया जाता है। तो वर्ल्ड लेवल पर जो भी हमारे माइक्रोबियल पेस्टिसाइड हैं, माइक्रोबियल पेस्टिसाइड में देखिए भाई क्या क्या आता है, बीटी आता है, एनपीवी आता है, ठीक है, और आपके पास में जो ईपीएन्स हैं, ठीक है, एंटोमोपैथोजेनिक निमेटोड्स हैं या जो फंजाई हैं, वो सब के सब किस में आते हैं, माइक्रोबियल पेस्टिसाइड में आते हैं, ठीक है। तो इनका जो यूज़ है वो लगभग कितना है पूरे वर्ल्ड के अंदर, लगभग 102% ही होता है। देन इसके बाद में जो है हमारा नेक्स्ट है एग पैरासिटोइड जो है भाई, एग पैरासिटोइड कौन सा, ट्राइकोग्रामा जो स्पीशीज़ है, ट्राइकोग्रामा स्पीशीज़ को हाल ही के अंदर ये RPSC ARO जो एग्जाम लगा था उसमें पूछा गया था, ठीक है। और जो ट्राइकोग्रामा है जनरली किस तरीके के इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने के लिए काम में लिया जाता है, लेपिडोप्टेरियन इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने के लिए काम में लिया जाता है। अब देखिए क्या होता है, ये कौन से स्टेज पर आपको पैरासिटाइज करेगा, ये कौन सी स्टेज, भाई स्टेज भी आपको पूछी जाती है कि on which stage the parasitoid Trichogramma is attack on insect species, की निम्न में से कौन सी अवस्था को ट्राइकोग्रामा क्या करता है, पैरासिटाइज करता है। तो वो कौन सी स्टेज है भाई, एग स्टेज है, ठीक है। अब इसका कंट्रोल करने, किसको कंट्रोल करने के लिए काम में लिया जाता है, वो उसको जो हमारा शुगर केन शूट बोरर जो है, शुगर केन शूट बोरर जो है इसको क्या क्या कहा जाता है, स्टाक बोरर भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखो शुगर केन शूट बोरर को, शुगर केन शूट बोरर के जो क्या है एग्स हैं, ठीक है, उनको क्या कर देगा ये, पैरासिटाइज कर देगा। एग्स को अगर पैरासिटाइज कर देगा तो इस इंसेक्ट की क्या नहीं बन पाएगी, आगे जनरेशन स्टार्ट नहीं हो पाएगी। तो मोस्ट फेवरेबली जो आपके आंसर जाता है वो क्या है भाई, शुगर केन शूट बोरर है। अब इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देखिए, Insect sex pheromone attract to. अब भाई इससे रिलेटेड हमने एक क्वेश्चन पहले भी देखा था कि वो कौन प्रोड्यूस करता है। देन इसके अंदर देखो क्या पूछा गया है कि जो सेक्स फेरोम फेरोमोन है ये किसको अट्रैक्ट करता है, ठीक है। वो सेक्स फेरोमोन क्या होता है भाई, इसमें हम एक एक चीज़ देखेंगे। सबसे पहले तो है मेल मोथ, इसका जो आंसर होगा वो होगा आपके पास में मेल मोथ है, क्योंकि सेक्स फेरोमोन जो है कौन प्रोड्यूस करता है, फीमेल प्रोड्यूस करती है, ठीक है। वो कौन प्रोड्यूस करता है भाई, फीमेल प्रोड्यूस करती है। और फीमेल की तरफ क्या होंगे, मेल क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जो रहेगा वो क्या होगा भाई, मेल मोथ होगा। सेक्स फेरोमोन किसको अट्रैक्ट करता है, मेल मोथ को अट्रैक्ट करता है, फीमेल मोथ को अट्रैक्ट नहीं करेगा। और लार्वी भी क्या नहीं होता, इससे अट्रैक्ट नहीं होता, और एग भी क्या नहीं होता, इससे अट्रैक्ट नहीं होता, ठीक है। तो इसका आंसर क्या जाएगा आपके पास में, फीमेल।
सॉरी इसका आंसर आपके पास मेल मोथ जाएगा और इसको प्रोड्यूस कौन करता है, फीमेल मोथ प्रोड्यूस करता है। देन इसके बाद में है ये देखिए कुछ हमारे पास में कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं किसके, फेरोमोन्स के, जो आपको एग्जाम के अंदर कई बार पूछे जाते हैं। तो भाई सबसे पहला जो है वो है बोम्बिकोल। बोम्बिकोल क्या है, सेक्स फेरोमोन है और सबसे पहले आइडेंटिफाई किया गया था, फर्स्ट आइडेंटिफाइड। तो कई बार आपसे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि निम्न में से कौन सा सेक्स फेरोमोन जो है सबसे पहले आइसोलेट किया गया था, तो वो कौन सा है भाई, बोम्बिकोल है। किससे आइसोलेट किया गया था उसको, सिल्कवर्म से आइसोलेट किया गया था। और इस सिल्कवर्म कौन सा है भाई, बॉम्बिक्स मोराई है। ठीक है, कौन से सिल्कवर्म से किया गया है, बॉम्बिक्स मोराई। और सबसे पहले किसको आइसोलेट किया गया था, बोम्बिकोल को। देन इसके बारे में, इसके बाद जो है वो है आपके पास में जिपल्यूर या डिस्पेल्यूर जो है वो किसको, किसके लिए काम में लेते हैं, जिप्सी मोथ, पोरेथीसिया डिस्पर। देन उसके बाद में है आपके पास में गोसिपल्यूर या पैक्टिनोल्यूर, ये किसके लिए काम में लेते हैं भाई, पिंक बॉलवर्म। ठीक है, पिंक बॉलवर्म क्या होता है, पैक्टिनोफोरा गोसिपिएला। देन उसके बाद में है लूप ल्यूर। भाई ये देखो जितने भी सेक्स फेरोमोन है इसके बाद में जो ल्यूर है, ये जो वर्ड ल्यूर है ये क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, ल्यूर का मतलब होता है कैच, यानी कि पकड़ना। ठीक है, तो ल्यूर किसको डिफाइन करता है कि ऐसा कोई ट्रैप जो है किसको अट्रैक्ट करने के लिए काम में ले रहे हैं हम, मेल्स को अट्रैक्ट करने के लिए काम में ले रहे हैं, उसको क्या कहा जाता है, ल्यूर कहा जाता है। ठीक है, तो लूप ल्यूर किसके लिए यूज में लेते हैं भाई, कैबेज लूपर के लिए, जिसका क्या नाम है, ट्राइकोप्लूसिया नी। देन उसके बाद में है स्पोडोल्यूर, ये क्या है, स्पोडोप्टेरा लिटूरा या टोबैको कटवर्म हम जिसको कह सकते हैं, स्पोडोप्टेरा लिटूरा के लिए क्या लेते हैं, इसको यूज में लेते हैं। और सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है आपसे वो है हेलील्यूर। भाई हेलील्यूर क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम को एग्जाम में इसको पूछ लिया गया है। हेलील्यूर जो है वो किसको अट्रैक्ट करने के लिए काम में लेते हैं, फ्रूट बोरर जो होता है यानी कि हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा को अट्रैक्ट करने के लिए काम में लेते हैं। देन नेक्स्ट जो है इरविट ल्यूर। इरविट ल्यूर जो है वो किसको किसको अट्रैक्ट करने के लिए काम में लेते हैं, इरेस विटेला या स्पॉटेड बॉलवर्म। और इसके साथ ही मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि भाई नेम ऑफ फेरोमोन से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, अभी हाल ही में जो आरपीएससी का जो एग्जाम लगा था एआरओ का, उसमें ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। तो देखिए यहाँ से कई सारे ऐसे एग्जाम ऐसे क्वेश्चन जो हैं जो बड़े बड़े एग्जामिनेशन के अंदर क्या करते हैं पूछे जा चुके हैं। और यहाँ से आपको मोस्ट प्रेफरेबली एक ना एक क्वेश्चन जो है किसी ना किसी एग्जाम में जरूर देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ से जितने भी क्वेश्चन अब तक हमने डिस्कस किए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। देन इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है एंटोमोपैथोजेनिक या entomopathogen Verticillium lecanii is used to control for. ठीक है, अब देखो सबसे पहले तो मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता हूँ कि जो वर्टिसिलियम लेकानी है, वर्टिसिलियम लेकानी एक्चुअल में क्या है, ये एक तरीके की क्या है भाई, फंगस है। वर्टिसिलियम लेकानी क्या है, एक तरीके की फंगस है और इस फंगस को जो यूज़ किया जाता है वो किसके अगेंस्ट किया जाता है, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट के अगेंस्ट। ठीक है, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट के अगेंस्ट क्या किया जाता है, इस फंगस का यूज़ किया जाता है। तो भाई देखो इन सभी जो आपके पास में ऑप्शन दिए हैं उनके अंदर देखो बोरर, भाई बोरर पेस्ट के लिए इसका यूज में लेंगे क्या, नहीं। एफिड क्या है, एफिड क्या है, एक तरीके का सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है। ठीक है, एफिड क्या है, एक तरीके का सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है। तो इसके आंसर जो होगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा भाई, एफिड होगा। मैंने आपको पहले ही बता दिया गया है, पहले ही बता दिया है जो वर्टिसिलियम फंगस है मोस्ट प्रिफरेबली जो यूज में लेते हैं, किसके कंट्रोल में यूज में लेते हैं, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट को कंट्रोल करने में काम में लेते हैं। तो इन ऑप्शन के अंदर आपके पास सकिंग इंसेक्ट पेस्ट जो है वो कौन सा है, ओनली एफिड है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या जाएगा हमारे पास में, एफिड जाएगा। देन इसके बाद में जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन होगा वो है आपके पास में बीटी कॉटन को और क्या कहा जाता है। ठीक है, BT cotton is also called, देखो तो और क्या कहा जाएगा इसको, ट्रांसजेनिक क्रॉप कहा जाता है। भाई इसका जो राइट आंसर होगा ट्रांसजेनिक क्रॉप होगा। क्यों होगा ट्रांसजेनिक क्रॉप? अगर हम बोले कि ट्रांसजेनिक क्रॉप क्यों है तो भाई देखो इसलिए है क्योंकि इसके अंदर जो बीटी जीन है, ठीक है, इसमें जो बीटी जीन है, बीटी जीन को कहाँ से आइसोलेट किया गया है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस से आइसोलेट करके कॉटन में डाला गया है, ताकि क्या कर सके, ये किसको कंट्रोल करने के लिए काम में लिया गया है भाई, जितने भी लेपिडोप्टेरियंस पेस्ट है, जैसे कि जितने भी बॉलवर्म हैं, जितने भी बॉलवर्म्स हैं उनको कंट्रोल करने के लिए काम में लिया गया है। इस वजह से हम क्या कह सकते हैं कि बीटी क्या है, एक तरीके की ट्रांसजेनिक क्रॉप है। क्यों है? क्योंकि उसमें बीटी को आइसोलेट करके डाला गया है और किसके कंट्रोल के लिए, बॉलवर्म्स के कंट्रोल के लिए। ठीक है, देन इसके बाद में जो हमारा लास्ट एंड फाइनल जो क्वेश्चन है वो है भाई cypermethrin belongs to which group of insecticides. भाई देखो ये भी आपके एग्जाम्स में पूछे जाने वाला इंपॉर्टेंट प्रश्न है। साइपरमेथ्रिन जो होता है भाई वो कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है, वो करता है आपके पास में सिंथेटिक पायरेथ्रोइड्स। ठीक है, साइपरमेथ्रिन क्या है भाई, सिंथेटिक पायरेथ्रोइड है। और ये पायरेथ्रोइड जो होते हैं कौन से ग्रुप में आते हैं भाई, ये ये आते हैं सिंथेटिक पायरेथ्रोइड। सिंथेटिक का क्या मतलब होता है, ऐसे पायरेथ्रोइड जिनको क्या किया जाता है लेबोरेटरीज में सिंथेटिक तरीके से क्या किया जाता है, जिनको डेवलप किया जाता है या बनाया जाता है। ऐसे जो इंसेक्टिसाइड हैं या जो ऐसे पायरेथ्रोइड होते हैं उनका जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है वो क्या है आपके पास में, साइप्रेमेरेथ्रिन। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज की जो हमारी क्लास थी इसके अंदर हमने क्या किए हैं, जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन जो हैं जो आपको कई बार एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं या पूछे जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं, उनको हमने क्या किया है इस क्लास के अंदर डिस्कस किया है। अगर आपको हमारी क्लास पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल से जुड़िए। आज की क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you all of you.